अलो दोस्तों स्वागत है आपको अपने इस यूटूब चैनल जिसका नाम है लर्न विट इडू फान्डा जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों कि एक दू दिन में UGC NET का रिजल्ट आने वाला है तो आप लोग के हैवी डिमांड भी थी और स्टार्ट करने का अच्छा टाइम भी है तो आज से हम लोग UGC NET पेपर वन की पूरी तयारी करेंगे हम लोग और आज हम लोग बस इसके स्लेबस के बारे में डिसकस करेंगे और आपको पता चल जाए कि स्लेबस में क्या आना है क्या पढ़ना है क्या चीज इंपॉर्टन है क्योंकि इस बार का जी एक्जाम था हुआ था वह काफी उसका फॉर्मिट अलग था क्यों को स्टार्मेशन वह काफी अलग थे क्योंकि उन्होंने ऑप्शन काफी तफ लेबल के रखे थे और मैक्सिम मतलब मैक्सिम्म लोगों का मेरे पास mail आया और लोगों ने बताया कि उनको बड़ी मुस्किल से 25 मतलब बहुत मुस्किल से 25 तक पहुँचा है किसी-किसी लोगों का ही बिस 25 प्ल 32 प्लस आपको एकदम correct questions करने ही करने होते है paper 1 में तो आप हमारे मेरे साथ बने रही है और मैं आपको एकदम guarantee देता हूं कि अगर जो आपने मेरे साथ और मेरे पढ़ाय हुए materials को पढ़ेंगे और मैं जैसा बोलूंगा आप उसको follow करेंगे तो आपको no doubt आप paper 1 में 35 प्लस ग कर देता है कि हमारा syllabus है वो क्या क्या पूछेंगा और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि इसलिए मैंने इंग्लिस और हिंदी दोनों में इसको translate किया है ताकि आपको मेरे पास जितने भी mail आया है वो maximum लोग हिंदी के लिए डिमांड कर रहे थे फिर भी और कुछ लोग थे जो इंग्लिस के लिए डिमांड कर रहे थे ऐसी कि मैंने दोनों को combine कर दिया है ghost je क्योंकि hindi medium वाले मेरे पास मेरी जानने वाले जो लोग हैं वह produktि दिमांड के यह राएच हिंदी मीडियों वाले काफी उनकी संख्या जा लाना है और इंग्लिस में मीडियुम की कूड़ी कम है इसलिए मैं यह पेपर हो जाहिन करूंगा और झांप मुझे लगी है कि नहीं हुझे इंग्रिस में आप लोग को समझा दिना चाहिए तो वहाँ पे मैं आपको डिसकस करूँगा और यह जो पेपर था वो maximum यह जो लेक्चर होगा वो maximum लोग इसको फोन पे देखते हैं तो इसलिए इसको फोन के आपको फोन को लैंडिसके मोड में नहीं आपको पोर्ट्रेट मोड में ही रखके आप अराम से इसको इसको इसलिए वे में लेक्चर अटेंड कर भाएंगे और अच्छे से समझ भाएंगे तो आईए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला जो टॉपिक है यूजी सी नेट इसका लेक्टिस ऑफ क्या है उसके बारे में आज जानेंगे तो चलिए दिखते हैं और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यूजी सी जो नेट का पिपर वन होता है पिपर वन में कि दस यूनिट होते हैं तो पहला यूनिट है हमारा इसमें सिच्छट के बारे में बताया जाता है कैसे क्या सिच्छट दी जाती है रिसर्च अप्टिट्यूट इसको हिंदी में अनुसाम धान भूलते हैं कॉम्प्रिहेंशन इसको मतलब एक स्टोरी टाइप हो जाती है उस उन्होंने सही किया लेकिन जैसे उन एंसर की आया तो उसमें जो एंसर था वो कुछ और दिया गया था तो हम लोग इसके बारे में भी अच्छे से डिटेल से पढ़ेंगे और ट्राइ करेंगे कि इसमें से पांच के पास कुश्चन एकदम सही हो और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मतलब कुछ लोग की मैथ काफी होती है तो इसमें हलागी इसमें मैथ मैटिकल जो होता है वह बहुत जार तफ नहीं पूछता है लेकिन फिर भी लोग टफ लगता है तो इसके साथ हम लोग मेरे साथ आप लोग जुड़े रहेगा मैं इकदम एजी वे में आपको concept को प्लियर करा दूगा और आपको जितने भी questions आएंगी मालेजे कि आपके 5 questions आते हैं मैथ के पांच में से आपको 4 तो प्लस लग लग चार तो इकदम आप अच्छे वे इसके बाद से आता है आपका six six unit जो है वो logical reasoning का है इसके बाद seven unit data interpretation यूनिट eight जो है information and communication technology जिसको salt में ICT बोगते हैं इसके बाद से आता है आपका unit 9 जिसमे people development and environment के बारे में पढ़ा जाता है उसके बास आता है unit 10 इस बार जो unit 10 मतलब higher education system इस बार higher education system से काफ़ी questions पूछे कहते है इसको हम लोग बहुत अच्छे से और detail में discuss करेंगे तो यह तो था बस एक overview था कि हमारा जो unit 1 में क्या हो unit 2 में अब उसको इग्दम अच्छे से देखेंगे कि unit 1 teacher aptitude में क्या क्या चीज़ है क्या concept है किस level पे हम लोग क्या पढ़ेंगे और क्या ऐसा पढ़ेंगे ताकि वो exam में आये ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा हम लोग जाना है यह फिल बहुत ज्यादा burden हो जाए तो पढ़ेंगे वह ही जो exam में पूछे जाएं क्यों होई भी exam को देने से पहले आप लोग उसको प्रिवियर के जितने भी sets है उसको लगाई है आपको idea हो जाएगा कि हार कि इसमें क्या question जो है वो पूछा जानना है तो उसका idea बन जाएगा और उसको आप जाएगा और आप आप से easy way में उसको solve कर पाऊंगे तो आपके पास KVS मदान की book तो होगी है और ऐसा कोई नहीं होगा जिसने पूरी book को अच्छे से मतल venture से क्या बोलता सो एक्दम learn कर लिया हो कि यार्थ कर लिया हो यह बुक जो है काफी the book है और इसमें ओर्ट्स हैं वह काफी detail है ही math crypto कि यूज़ की गेरा है है हम लोगों बस exam को clear करना कि करनाकि टॉप करना है ठीक है तो एक्जाम ओरेंटेड हम लोग पढ़ेंगे बस करेंगे ऐसा कि ताकि हम लोग मेरिट में आ जाए और हमारा ज्यारफ क्लियर हो जाएगा क्योंकि बहुत लोगों का मानना है कि ज्यारफ नेट बहुत ज्यादा टफ है ऐसा कुछ नहीं है तो बहुत कि ज्यारफ और नेट बहुत ज्यादा नेट का पर है तो बहुत ज्यारफ है ऐसा कुछ नहीं है मैंने फरस्ट अटेंट में ही क्लियर किया है तो ऐसी कोई दखने वाली बात नहीं है कि नहीं नेट है तो बहुत ज्यारफ है ऐसा कुछ नहीं है तो आईए हम लोग इसको अ teaching attitude में क्या है teaching attitude में आपका सिच्छड आवधार्ना उद्देश सिच्छड के इस्तर जिसमें इस्मृति इस्तर समझ इस्तर और चिंतन से लस्तर लक्षड और बुद्यादी और आवसक्तायम सिच्छड देखे थोड़ी से मेरी हिंदी परिदी मत जाएगा सब्दू मत जाएगा जो लिखा है इस पर जाएगा किंकि थोड़ी से हिंदी पढ़ने में थोड़ी सीच्छार्ती की विषस्ताय किशोर और व्यास्क सिच्छार्तियों के लक्षड सैचिक समाजिक बाउनात्मक और संग्यारनात्मक वेक्टिगत अंतर यह मुलब टीचिंग एप्टिटुड में यह यह चीज़त हम लोगों को पढ़नी है कि यह थोड़ी स्लेभरत में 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 इसी को चीज को हम लोग देखते हैं teaching aptitude में, teaching concept, objectives, level of teaching, memory, understanding, and reflective, learners, और क्या आगे ला, ये factors affecting teaching, related to methods of teaching in institution of higher learning, teaching support system, evolution system, credit system in higher education, computer-based testing, innovations in evolution systems, ये सब इस teaching aptitude के अंदर हम लोग को पढ़ना है, ठीक है, आई है, unit 2 में देख लेते हैं, क्या है, और ये, उसका है, जो teaching aptitude था, ये उसका सारा का सारा, जो मैंने English में पढ़ा, वो इसका रहा है हिंदी में, ठीक है, इसको देख लिए है, सीखने का महौल और रूचस्तरी सिख्छा में, देखिए, एक चीज़ देख लिए है, कि हम लोगों को ये पढ़ना, अगर जो, आप पढ़ेंगे, थोड़ी सी, कठना Kennenia Ji, क्यूँ Glen, क्यूंकि, कठना anyway, कि ये एक दिमाग में बैठ जाता है, मंजे यह इह को पढ़ लेंगे तो अच्छे से चीजों को हम लोग describe कर पाएंगे अच्छे से चीजों समझा पाएंगे क्योंकि यही वो सारी की सारी चीज़े हैं जो एक student और teacher नहीं आप प्रोफेसर होगे तो teacher और student मतलब कैसे अपने आप में connectivity बना पाएं कैसे अपनी बातों को समझा पाएं क्योंकि class में सभी लोग एक mindset की नहीं होते हैं कि कोई किसी को अच्छा समझ में आता है किसी को देर से समझ में आती है किसी को बाते समझ में ही नहीं आती है बिल्कुल भी तो सबके लिए कैसे सबको लेके चले ताकि बहुत तेज है वह भी बहुत मतलब बहुत आगे निकल जाए लेकिन जो पीछे है वह बहुत पीछे ना रहा जाए मतलब सबको एवरेज में लेके चलना है ताकि जो development हो माइंड डेवल्मेंट हो वह equally हो ताकि ब आता नहीं है तो उसको छोड़ दो ऐसा तो है नहीं क्योंकि हम लोग को सिखाए गया है कि equal by exam जब student hall में जब student हो तो सब सारे equal है चाहे वो कोई भी हो और उनका mindset के ऐसा भी हम लोग को सबको पढ़ाना है सबको मानसिक रूप से हर चीज से उन लोग को develop करना है ठीक है यही आप लोग होंगे, experts होंगे जो जिनको ऐसा महाल नहीं मिला होगा तो आप जैसे पढ़ोगे तो वह से सोचोगे कि कास मेरे भी teachers ऐसा होते तो हम लोग आज हमारा mindset अगदम अलग होता हम लोग कुछ अलग कर रहे होते हैं तो ऐसा सब चीज आप लोग के दिमाग में आएग उनको कैसे बताना है कि society कैसे society में कैसे रहना है कैसे सब को की मदद करना है और एक चीज ठीक है यही सब चीज इसमें आपको पढ़नी है तो यह as a syllabus मत पढ़िएगा as a syllabus मत पढ़िएगा as a suchyएगा कि यह ethics है अब ethics के साथ ही हम लोग इसको अडप्त करेंगे ठीक है तो यह बहुत जल्दी समझ में आएगा और इसमें बहुत ज्यादा कुछ है नहीं कि मैं आपको इसमें बताऊं अब देखिया research aptitude क्या होता है कि माली जी आप बहुत लोग होते हैं जिनका ज्यारफ हो जाता है तो पीच्डी के लिए अपलाई करते हैं और पीच्डी के लिए अपलाई करेंगे तो पीच्डी में मतलब आपको research करना ही पड़ेगा ठीक है तो यह research aptitude में क्या कैसे क्या होता है जैसे माली research का meaning क्या है उसका type क्या होता है उसके perspective क्या होते है methods of research क्या होता है steps of research क्या होता है कितने कि इसके फॉर्मेट्स वगरा होते हैं तो यह सब चीजे आपको इसमें रिसर्च अप्रिचूट में पढ़नी हैं तो आप लोग इसको एक बार गूत्रू हो जाएगा आप लोग मैं पढ़ दे रहा हूं हिंदी में पढ़ दे रहा हूं कि इंगलिश में तो आप लोग वह से पढ़ी लोग है हिंदी में फोड़ी सी वाले थोड़ा समझ जाएं ठीक यूनिट्टू में है संधान के अर्थ है इसमें इसकी प्रकार विसेचता है प्रत्यक्ष्वाद संधान के लिए उत्रुफतब द्रिष्टी कौन देखिए मैंने पहले बोल दिया कि हिंदी सब्सक्राइगा कि फड़ी से हिंदी में कमज़र है ठीक है अनुसंधान के तरीके प्रयायोगिक वर् प्रश्वाद संधान के चर्म थितिस और लेखन संदर के प्रारूप और सहल ठीक है यह हमारे इसमें आते हैं किसमें रिसर्च अप्रिटी टूब में ठीक है यह आपको पड़ लीजिए है और यह चीज आपको बता दूं कि यह जितने भी पीडियाप्स हैं यह आपको टोटली फ्री में अविलेवल कराए जाएंगी और इसके लिए आपको कुछ करना कुछ नहीं है आपको बस एक टेलीग्राम चैनल को जोईन करना है ठीक ह यह चैनल का नाम है इसी के नाम से है Learn with Edu Funda मिलता है तो उसको आप लोग एक बार देखिए खुद से उसको ट्राइक कर यह पढ़ लेंगे तो काफी कुस तो 40% आपको आई जाएगा और बहुत बहुत अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको 70% तेयार हो जाएगा मतलब ऐसा कहने का मतलब है कि आप लोग यह पीडिय पढ़िएगा आप लोग जैसे PDF मिलता है उसको थोड़ा सा आप जैसा time मिले आपको जैसा time table set है उस time table के हिसाब से उसको पढ़िएगा और मैं guarantee का देता हूँ कि आपको इसमे paper 1 में 35 plus 35 plus gain करेंगे और जो की मेरा subject जो है जो वह geography है ठीक है geography है तो आप लोग अगर आप आप लेंगे तो हम मैं geographic का भी पेपर 2 के geographic के लिए भी मैं classes start कर दूँगा क्यूंकि बहुत जालनी हम लोग इसके बहुत लोगों का message आ रहा है लेकिन मैं सूच रहा हूँ कि एक large number of amount हो जाए ठीक है तो इसलिए मैं रुका हूँ आप हूँ कि उतने नंबर पूर हिट कर ज जान क्यूंकि यह इतने भी आपका PDF मिलते हैं यह फिर मिलते हैं यह सब डिजाइन करने काफी समय लगता है और मैं चाहता हूँ कि जितना मैं समय दूँ उसका utilization हो utilization का मतलब की मुझाली जी मैं एक PDF को बनाने में एक घंटे लगते हैं तो मैं चाहूँगा कि कम सकम वह 10,000-20,000 जितने भी बच्चे हैं मिल्मक 10,000 लोग देखें उसको उससे benefit ले तभी मैं लगता है कि यहां खुद से satisfaction आती है कि हाँ चलो मेरे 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 सफल हुई ठीक है आपको शेरिंग करने में एक रुपए भी ने लगते हैं और जितने भी यह courses होंगे वह आपको टूटली फ्री में अविलेल कराया जाएंगी और A to Z यानि कि जो आप देख रहे हो कि एक से लेके 10 जो यूनित है आपको एक एक यूनित आपको कवर कराया जाएगा और वह ईसका जो जो उसे नोटिफिकेशन है वह आपका मार्च मिड तक मार्च मिड तक आजाएगा तर के छितन kindness कि आने कि याने कि पंडर से 20 मार्च तक आजाएगा और मस्त इसका जुलाई में होगा तो आपको एक महीना कि हम लोग एक महीने पहले से स्टार्ट कर रहे हैं तो आप मान की चलिए कि यह आपका डेड़ महीनिय में 1.5 में आपका यह जो पेबर वन है वो एंड हो जाएगा इसके बास आपको बस इसको रिवाइस करना है और इसके बास जब यह आपका फेबर वन खतम हो जाएगा तब मैं आपको लिए लाओंगा एक प्रैक्टिस सिट्स जिसमें कि आपको हर जैसे की एक्जाम में जिससे को फॉर्मा था जैसा उसका फॉर्मेशन था उसी बेस्ट पर आपको हर रोज मतलब कर डेली आपको एक मॉक टेस्ट होगा जिसमें आपको पचास को सिंस मिलेंगे और उसमें आपको सॉल्व करना होगा और यह कुश्चन का मैंने एक बार इस सर्प्राइज भी रखा है कि ज दूसरा स्वरी तिसरा जोगा कॉपरेंशन की बारे में के आप बताना आप लोग बश्मन सही जानते होगे कि एक स्टोरी दे जाती है मालीजी कोई स्टोरी है उसके रिलेगे पूस दिया जएगा इसका suitable name बताओ इसका मतलब इसमें यह चीज था तो वह क्यूं था यह मतल इसके meanings है, types है, characteristics of communications है तो चलिए, next चलते है अब देखे इसमें communications में ही देखे इसका effective of communication, verbal and non-verbal, intercultural and group, communications, classroom communications, barriers of effective communications, mass media and society, यह सब communications के types है अब इसको हिंदी में देख लीजिए, संचार का अर्थ, संचार का अर्थ, संचार के प्रकार और उसकी विस्यस्ता, संचार प्रवावी, संचार संस्कृती और समु संचार, कच्चा संसार, संचार, मौखिक, अंतर, मौखिक और प्रवावी, संचार की बधाएं मास मेडिया और समाज यूनिट जो 5 है आपका मैथेमेटिकल रेजिनिंग जैसा कि मैंने बताया कि इसमें आपका मैथेमेटिकल मतलब बहुत ही सिंपल सा नॉर्मल समान लिजे कि आपका परसेंटेश पूछ लेता है एवरेज पूछ लेता है अब कि आपका कुछ एक सीरीज पूछ लेती है मतलब ऐसा देखिए इसमें पूरा दिया हुआ है इनट 4 में मैथेमेटिकल रिजनिग रिजनिग इन आपिटीध है टाइपस ऑफ रिजनिंग है नेंबर सिरीज कि आपका जैसे कि प्रेस वैली पूछ दी जाएगा जैसे कोई आजाएगा, mathematical aptitude में आपका fraction आजाएगा, time and distance आजाएगा, ratio आजाएगा, proportion आजाएगा, percentage, profit loss, interest and discount, discounting, average और मतलब ये सब चीज़े आजाएगे थे अब वही चीज़ देखिए अब कसे में इसमें हिंदी में लिखा हुआ है, तरके प्रकास, संख्या, स्रिंकला, अप्चा स्रिंकला, code और code और संबंध होगा ये, ये ये संबंध ही होगा, संबंध होगा, ठी, गड़ती है युग्यता, अंस, समय और दूरी, वही फैक्शन प्रकास बोलते हैं, ये अब्याज, छूट और सत्यादी, नेश्ट है, आपका लोजिकल रिजनिंग है, लोजिकल रिजनिंग मतलब की आपका रिजनिंग से रिलेड़ेड ये, जैसे की, जैसे की कोई अलफबेटिकल प्लेसमें भी पूस्ट देगा, जैसे की इसमें दिय इसमें, अनलोजी है, वेन डाइग्राम है, सिम्पल एंड मंटिपल यूज आफ इस्टेबलिशिंग वैलिटी ऑफ आउगिमेंट्स है, जैसे की मैंने बताया, अनलोजिकल मेंस आफ नॉलेज, प्रमांग, प्रत्यक्षा, ये सब इस चीज़े हैं, ठीक है, पढ़ इसमें क्या-क्या पढ़ना है, और क्या-क्या चीज़े हैं, और क्या-क्या इसका बेटेज है, ठीक है, अब वही लॉजिकल रिजिनिंग का हिंदी में देख लीजएगा, आप लोग वासा, संक्यता, के उपयोग, और सर्थेड, डिनोटेशन, कच्छा में, काल भी वर्ग, डिदक्टिव और इंडिदक्टिव रिजिनिंग का मुल्यांकन और अंतर करना साथ द्रिश्य, ये सब चीज़ें अनमाल लगाना, अब आगया डिटा इंटर्पटिशन, डिटा इंटर्पटिशन तो बहुत ही इजी है, लेकिन हाला कि जो इनको नहीं आता वह उ चार्ट, टेबल, लाइन, बार चार्ट, इस्टोग्राम ये सब चीज़ें हैं, ठीक है, यूनिटेट जो है आपका इंटरनेट, इंटरनेट, इमेल, आउडियो, वीडियो कॉन्फरेंसिंग, डिजिस्टल इनिशिटिव्स, इन हायर एडुकेशन, आइसिटी और गवर्न प्रणी है, ठीक है, development and environment, millennium development and sustainable development goals, ठीक है, इन सब के चीज़ें के बारे माँ बढ़ना है, human and environment, interaction, environmental issues, soil pollution, noise pollution, waste, liquid, solid liquid, biochemical, hazardous, electronics, climate change and socio-economic and political dimensions, इन सब चीज़ें के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है, ठीक है, एडिटानेट, आपको बढ़ना है, ठीक है, दीक है, ठीक है यह सब चीज़े के बारे में आपको पढ़नी है देख लिए इसमें किया है इंपक्स आफ पॉलिटेंट्स on human health, natural and energy resources, solar wind, soil, hydro, geothermal, biomass, nuclear and forests मतलब यह सब चीज़े के बारे में पढ़नी है जाकि हम लोग अपने environment के बारे में अपने people के बारे में हम लोग अच्छे से जानता है कि यह बहुत सारी जो research paper जो होते हैं इसमें बहुत इसको data में explain करना होता है उनके बारे में बताना होता है कि कौन सी चीज किसको impact ज्यादा करेगी, कौन सी चीज किस से connected है, कौन सी चीज किस से interconnected है एक चीज को affect करते हैं तो उसका effect जो होता है वो कौन-कौन सी चीज पर आता है इन सब चीज के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा ठीक है वही है लोक, विकास, और पार्यावरण यही सेम चीज है तो आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा गोथ्रू हो जाएगा आप लोग आराम से आपको PDF ऐसा नहीं है कि आपको note बनाने की जोरत है आपको PDF मिल जाएगी तो आपको notes वगेरा बनाने की जोरत नहीं है आपका unit 10 जो है higher education higher education मतलब कुछ इसे चप्रा राली वाली higher education system जो है institution of higher learning and education in ancient India evolution of higher learning and research in post-independence India इन सब चीज़े को बारे में पढ़ना है जी से मतलब आपका UGPG जितना भी होता है वो आजाता है policies आता है governance आता है instruction आता है value education and environmental education professional technical and skill based education oriental conventional and non-conventional learning programs in India इस सब चीज़े के बारे में आपको अच्छे से पढ़ना है कि इस बार जो question थे वो इससे काफी कुछे गए थे तीन questions इससे पूछे गए थे हार से मतलब दो या तीन questions तो इसमें fixed थे higher education में हलाकि पहले जो था वो एक-दो questions मिल जाता था लेकिन इस बार जो तीन questions मतलब minimum 2 questions तो हार सेक्ट में पूछे गए थे मतलब हार सेक्ट में ठीक है तो इसी आज सेम चीज़े ही इसका है हिंदी में translation है उस सिक्छा प्राडाली प्राचिंग भारत में सिक्छा और सिच्छा के स्थान के सब चीज़े ठीक है तो यह हमारा आज का syllabus था पूरा अब इसको हम लोग start करेंगे कल जो हमारा था वो teaching aptitude से start करेंगे unit 1 से ठीक है तो जो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको like करें like करें share करें और subscribe तो करीदें ठीक है और यह जो लेक्षर का timing जो होगा वह सुबेद 10 बचे होगा 10 से एंपर कि यह अच्छी timing होती है और इसमें आप लोग अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं और आप लोग पूरे दिन भी इसको अच्छे से पढ़ाएं और आप लोग एक बार जूरू बता दीजिएगा कि geographic classes जो है वह कब से start किया जाए ठीक है तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको अच्छे से अच्छे रिव्यू दीजिएगा और आप कमेंट करिएगा और किसी चीज में डाउट हो तो आप कमेंट करिए ठीक है चलिए तब बिलते हैं अगली वीडियो में